रविवार सुभा साइक्लिंग के लिए घर से निकली और फिर देश शाम भी घर नहीं पहुँची पूरे दिन दो माओं की सुनिया की अपनी नजर के टुकडों को ढूंटी रही कोई तो लादो, कोई तो हमारी बच्चियों को ढूंदो कहते हुए दोनों माएं बिलक बिलक कर रो रही थी लेकिन उनकी सुनने वाला कोई नहीं था बच्चों के पिछड़ जाने का गम क्या होता है ये एक माँ से ज्यादा और कोई नहीं जानता रोतक से रविवार सुभा लापता हुई बच्चियों का पता देर रात तक भी उनके घरवालों को नहीं लगा पूरा दिन अपनी बच्चियों को वह ढूंते रहे लेकिन उनका कहीं पता नहीं चल पाया वो माएं अपनी बच्चियों की तालाश में दिन रात बिटकती रही और फिर देर रात एका एक घर के नमबर पर एक फोन आया ये फोन उसी का था जिद के पास उनकी दोनों बच्चियों का पता था फोन था JRB थाना फिरोजपूर का जिने देर रात ट्रेन के डबे से दो बच्चियां मिली बच्चियां ट्रेन में बैट कर बिलक बिलक कर रो रही थी तो हम उनको वह अपने उसमें लेकर आई हैं और उनको जो है वहाँ पर मुन्हें ठीक नंसे खाना वाना खिलाया और बच्चों को वहाँ सुला दिया था हमें इंफॉर्मेशन कर दिया और अबूजिया सुभसब्य सुभ़सरा कर दम daí में यह से खुमने के लिए दो के साथ पड़ती था है तो पॉर्डों दोनों और दम उनकी हैं तो हम वार्ट से हवा गरवागी और स्टेशन पे चले गए और वहां से निट्रीन में बैठ के और जो आगी निकल गए उसके बाद हम पता नहीं कहां पोच गए हैं और उसके बाद का यह निपता में ट्रेन भी चेंज की है और आगी जाके वो हमें यायक का इंफरमेशन मिलिया कि वी परशाशन ने यहां पर पूरे दिन कारवाई की है और पुलिस ने भी, C.I.A. स्टाफ ने भी अच्छी तरह से लेवो किया है तो क्या कभी बच्चे के लिए ट्रेन में नहीं बैठी थी बच्ची? नहीं जाते हैं ऐसे कुछ बात में तो फिर क्यों एकदम से बच्चों के बन बना कि वी त्रेन में बैठी है या कुछ और मुमें बता रहे हैं कोई बहलाव से सुरी है क्योंकि यह नहीं पता बच्च बच्चियों की साइकिल रेलवे स्टेशन के पास मिली थी जिसके बाद पुलिस ने सभी जी आरपी थानों में बच्चों के फोटो सरकुलेट कर दिये थे जिस कारण दे राद बच्चियों की पहचान हो पाई फिलहार डर से सहमी बच्चियां अपने परिवार को भी कुछ बताने के लिए तैयार नहीं है किसे के द्वारा बच्चियों को बहला फुसला कर घड़ से ले जाने की बात भी सामने नहीं आई है हाला कि परिवार इस बात से ही संतुष्ट है कि उनकी बच्चियां घर बापिस आ चुकी है